Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम दे रहे हैं 100% फ्री एजुकेशन। वेल, 100% फ्री का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आपको दो चैप्टर पढ़ाए जाएंगे। यहाँ पर आपके सब्जेक्ट का, आपकी क्लास का हर एक सब्जेक्ट, हर चैप्टर पूरे के पूरे चैप्टर्स के साथ पढ़ाया जाता है। साथ ही साथ एग्जाम की प्रिपरेशन, इसके साथ एमसीक्यूज, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम आपको दे रहे हैं पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट। वेल, अब हम पढ़ने जा रहे हैं science सब्जेक्ट, लेकिन science की शुरुआत करें उससे पहले ज़रूरी है कि आपके कुछ और टीचर्स से हम मिल लें। तो वेल, ये सभी है वो सारे टीचर्स जो कि आपको दूसरे सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं, क्योंकि जब इन सभी का साथ होगा तभी तो हम होंगे कामयाब। वेल, चलिए इसी प्यारी सी बात से अब शुरुआत कर देते हैं चैप्टर नंबर 2 के नेक्स्ट टॉपिक की, जो है vitamins, minerals and dietary fibres. अब ये vitamins, minerals and dietary fibres क्या है? अगेन ये भी न्यूट्रिएंट्स हैं। न्यूट्रिएंट्स मतलब वो ज़रूरी चीज़ें जो कि फूड के अंदर मौजूद होती है, फूड के अंदर होती है, जो कि हमारी बॉडी के ग्रोथ के लिए, रिपेयर मेंटेनेंस के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो हमारी जो पिछली क्लास थी उसमें मैंने आपको बताया था carbohydrate, स्टार्च और आ, मतलब carbohydrate जिसको स्टार्च भी कह सकते हैं हम, carbohydrate, प्रोटीन एंड फैट के बारे में कि ये तीनों का अगर टेस्ट करना है तो कैसे कर सकते हैं। उसके प्रीवियस क्लास में इन तीनों से मिलने वाले फ़ायदे हमने आपको बताए थे और साथ ही साथ किस फूड को खाने से आपको carbohydrate, प्रोटीन या फिर फैट मिलता है। क्लियर? अब बारी आती है vitamins की एंड Minerals, Dietary Fibres की। अब आपने कई बार देखा होगा कि कई लोग सी एरिया में या फिर ऐसे देशों में या ऐसी कंट्रीज़ में जहाँ पर सन की एनर्जी ज़्यादा नहीं होती, सनलाइट ज़्यादा उनको नहीं मिल पाती है, धूप नहीं मिल पाती है, तो वो सी एरिया में जाते हैं और घंटों वहाँ लेटे रहते हैं, सोते हैं, वहाँ सन बाथ लेते हैं। तो क्यों लेते हैं ये सन बाथ? क्योंकि सन जो है वो बहुत बड़ा एनर्जी का सोर्स है। उसकी जो धूप होती है, उसकी जो लाइट होती है, उससे हमारी बॉडी को एक vitamin मिलता है। वो vitamin कौन सा होता है? वो vitamin होता है vitamin डी। तो जितनी ज़्यादा लाइट होगी उतनी ज़्यादा उन्हें vitamin डी की रिक्वायरमेंट उन्हें उनकी बॉडी में हो जाएगी। अब vitamin डी क्यों ज़रूरी है, इसके लिए मैं आपको आगे बताऊंगी। अब आपने देखा होगा कि कई तरीके के फ्रूट्स होते हैं, कुछ मीठे होते हैं, कुछ खट्टे होते हैं। तो हम क्यों खाते हैं ये सारे फ्रूट्स और क्यों होता है इनका टेस्ट अलग-अलग? क्योंकि जनरली जो खट्टे फ्रूट्स होते हैं, जो सॉर होते हैं फ्रूट्स, उनके अंदर होता है एक vitamin जो कि होता है vitamin सी। अब vitamin सी क्यों ज़रूरी है ये भी मैं आपको बताऊंगी। कई फ्रूट्स होते हैं जिसमें कि आपको पानी ज़्यादा मिलता है, तो वो क्यों खाना चाहिए? क्योंकि आपको तो पता ही है कि vitamins के साथ साथ अगर हमारी बॉडी में वाटर प्रॉपर तरीके से ना होगा तो भी हम हमारी बॉडी अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाएगी। क्योंकि पानी जो है वो क्या करता है, पानी जो है हमारी बॉडी में पहले तो डाइजेशन अच्छा रखता है, डाइजेशन के साथ साथ जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट हमारी बॉडी प्रोड्यूस करती है उसको बाहर निकालने में मदद करता है, सर्कुलेशन में मदद करता है। हमें तरोताज़ा बनाए रखने के लिए हमारी बॉडी के अंदर पानी का होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा Minerals, अब ये Minerals क्या होते हैं तो आपने तो नाम सुना ही होगा भाई, कॉपर का, मैग्नीशियम का, तो ये सभी जो Minerals है ना, ये हमारी बॉडी में भी होना ज़रूरी होते हैं। तो हम यही देखेंगे कि ये Minerals हमें कहाँ से मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो vitamins की, कि vitamins क्यों ज़रूरी है। Vitamins help in protecting our body against diseases. ये जो vitamins होते हैं ये हमारी बॉडी को डिसीजेस से बचाते हैं। जब हमने आपको carbohydrate, प्रोटीन और फैट के बारे में बताया था तो ये सारी चीज़ें हमारी बॉडी के ग्रोथ के लिए और रिपेयर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे। लेकिन अगर हम बात करें <clears throat> disease से खुद को बचाने की, तो उसके लिए vitamins बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखते हैं। तो आप जो फूड खाते हो अगर उसमें ज़रूरी vitamins हैं जो कि कुछ ही अमाउंट में होना चाहिए, vitamins का एक्सेस भी नहीं होना हमारी बॉडी में, ना ही उनकी डिफिशियंसी होना। एक्सेस मतलब कि ऐसा नहीं कि एक कोई पर्टिकुलर तरीके का vitamin बहुत ज़्यादा हो जाए या फिर एक किसी पर्टिकुलर तरीके का vitamin कम हो जाए, मतलब दो बैलेंस होना चाहिए। क्लियर है? तो बैलेंस क्या होना चाहिए ये भी हम आपको बताएंगे। तो फिलहाल vitamins क्यों ज़रूरी होते हैं? Vitamins ज़रूरी होते हैं हमारी बॉडी को डिसीजेस से बता, बचाने के लिए। किससे बचाने के लिए? डिसीजेस से। So vitamins helps in keeping our eyes, bones, teeth and gums healthy. ये जो vitamins है ये हमारी आंखों को, हमारी बोन्स मतलब हमारी जो बॉडी की हड्डियां हैं उन्हें मजबूत बनाते हैं, हमारे दांतों को मजबूत बनाते हैं, हमारे गम्स को मजबूत बनाते हैं, साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ों के लिए ज़रूरी होते हैं। खाने का प्रॉपर हमारी बॉडी में एब्जॉर्प्शन हो उसके लिए भी ज़रूरी होता है कि हमारी बॉडी के अंदर vitamins हो। तो यहाँ से आपने क्या दो चीज़ें सीखी? यहाँ से तो हमने दो चीज़ें सीख ली कि vitamins जो हैं, ठीक है, vitamins जो हैं ये हमें डिसीजेस से बचाते हैं, ठीक है, किससे बचाते हैं? डिसीजेस से, ठीक है, और साथ ही साथ ये हमारी आईज को, ठीक है, हमारी बोन्स को और हमारे टीथ को एटसेट्रा बहुत सारी चीज़ों को स्ट्रॉन्ग रखते हैं, उसे हेल्प करते हैं कि वो बहुत अच्छे तरीके से रहे। क्लियर है? चलिए, तो इतनी चीज़ें याद रखना है आपको, डिसीजेस से बचाता है और साथ ही साथ हमारी आंखों को, बोन्स को, टीथ को और गम्स को हेल्दी रखता है। क्लियर है? सो vitamins कितने टाइप के हो सकते हैं? तो सम vitamins जो हैं वो डिफरेंट काइंड्स के होते हैं जिनको अपन अलग-अलग नाम कहते हैं, लेकिन मेनली जो आप vitamin पढ़ेंगे जो कि हमें अभी पढ़ना है तो वो है vitamin A, C, D, E and K. कौन कौन सा? A, C, D E and K, याद रखिएगा A C D E K. Okay, so vitamin A, <clears throat> vitamin C, vitamin D, vitamin E and vitamin K. तो अभी अपन यही पढ़ेंगे कि ये जो तीनों टाइप के, ये जो पांचों आपके vitamins हैं, ये आपको कौन से फूड से मिलते हैं, ठीक है। अब आप देख रहे हो कि ए लिखा हुआ है, ठीक है, और इसके अलावा सी भी लिखा हुआ है, है ना, डी भी लिखा हुआ है, ई भी लिखा हुआ है, के भी लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे B one, B two, B two, B five, B six, B nine, B twelve, ये क्या है? तो ये दूसरे टाइप के vitamins हैं जिसको अपन कहते हैं विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। तो ये भी एक और तरीके का आपका vitamin है, ठीक है, जो कि रिक्वायर्ड है। तो इसके अलावा कौन सा vitamin होता है? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। अब ये कॉम्प्लेक्स क्यों? क्योंकि ये जो बी है ये खुद भी अलग-अलग टाइप का होता है, मतलब विटामिन बी को भी आप और डिफरेंट टाइप में डिवाइड कर सकते हो। जैसे कि आप देख रहे हो vitamin B one, B two, B five, B six, तो इन सबको आप इतने नाम याद करने से अच्छा है हम इसको कह सकते हैं बी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो बेसिकली vitamins की दो कैटेगरी है, एक कैटेगरी वो जिसमें vitamin A, B, A, C, D, E and K होता है, और एक और कैटेगरी होती है, there is also group of vitamin which is called as vitamin B complex. Okay, so our body needs all types of vitamins in small quantity. हमारे को ये सारे जो vitamins होते हैं ये सभी स्मॉल क्वांटिटीज में चाहिए होते हैं, मतलब कि हमें बहुत एक्स्ट्रा इसकी ज़रूरत नहीं है, थोड़े थोड़े ये सारे vitamins अगर होते हैं तो हमारी बॉडी बहुत अच्छी तरीके से वर्क करती है। अब जैसे आप डायग्राम देख पा रहे हो, यहाँ पर आपको vitamin A किससे दिख रहा है, यहाँ पर आपका फैमिलियर पिक्चर कौन सा है, कौन सा दिख रहा है आप लोगों को? यहाँ पे गाजर हमें दिख रहा है, ठीक है, साथ ही साथ इसके साथ ल-, यहाँ पर है स्वीट, अ, लेमन दिख रहा है। अगर मैं बी वन की बात करूँ तो मुझे पोटैटो दिख रहा है, ब्रोकली दिख रही है, ठीक है, यहाँ से मशरूम दिख रही है, एवोकाडो दिख रहा है, गार्लिक, <clears throat> आपका नट्स दिख रहे हैं अपने को, अखरोट जिसे आप कहते हो, पपाया दिख रहा है, कैबेज दिख रही है, और यहाँ पे मुझे क्रैब्स और मिल्क दिख रहा है, मीट दिख रहा है, जो कि मुझे क्या देता है, यहाँ से ये सारी चीज़ें मुझे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स देते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर अपन बात करें ए की, तो ये आपको दे रहा है कैरेट, ठीक है। और अगर अपन vitamin, अ, सी की बात करें तो वो आपको सारी, एक तो कीवी दिख रहा है आपको, शिमला मिर्च दिख रही है, क्योंकि इन सभी में थोड़ा सा खट्टापन होता है। इसके अलावा अगर आप, अ, बटर खाते हो, फिशेस खाते हो तो आपको डी मिलेगा, ठीक है, कॉर्न खाते हो तो ई vitamin मिलेगा। इसके अलावा <clears throat> अगर कुकुम्बर खा रहे हैं और अमरूद खा रहे हैं तो ये सभी आपको विटामिन के देगा। इसके अलावा एक पी भी होता है, तो वो आप मैं आगे डिस्कस करूंगी कि ये क्या है। क्लियर है? तो फिलहाल इतने vitamins के बारे में तो हमने डिस्कस कर लिया। क्लियर है? तो ये हमारी बॉडी के, अभी यहाँ तक अपन को क्या चीज़ सीखने को मिली कि हमारी बॉडी के अंदर जो vitamins जो कि हमारी बॉडी के, आ, को अच्छा रखने के लिए, हेल्दी रखने के लिए ज़रूरी है, वो बेसिकली होते हैं ए, सी, डी ई एन के, और साथ ही साथ एक और ग्रुप होता है जिसका नाम है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। इतना याद रहेगा? चलिए ठीक है, गुड, अच्छी बात है अगर याद है तो। आगे चलेंगे, अब देखते हैं कि कौन सा vitamin, ये जो vitamin A B C D की हम बात कर रहे हैं, तो ये जो vitamin है ये क्या चीज में हेल्प करते हैं। तो vitamin A, vitamin A keeps our skin and eyes healthy, ठीक है। vitamin ए जो कि आपको मिलता है गाजर से, कैरेट से, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या करता है, ये एक तो आपकी स्किन को हेल्दी रखता है, ठीक है, और आईज को हेल्दी रखता है, ठीक है। स्किन एंड आईज को, किसको हेल्दी रखेगा? स्किन को और आईज को। तो भाई vitamin ए अगर आप रिच फूड खाते हो, या फिर अगर जैसे किसी व्यक्ति की स्किन में कोई डिसीज हो रही है या आंखों में उसको प्रॉपर दिखाई नहीं देख रहा, दे रहा है, that means कि हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि हो सकता है कि उसको vitamin ए की रिक्वायरमेंट हो, ठीक है, तभी उसकी आंखें या फिर जो स्किन है वो थोड़ी गड़बड़ा रही है। तो vitamin ए क्या करता है, हमारी स्किन को और आईज को हेल्दी रखता है। इसके और सोर्सेस क्या है ये भी बताएंगे आगे, क्लियर है। चलिए, तो विटामिन सी क्या करता है, अब vitamin ए के बारे में तो देख ले भाई, हमारी स्किन को, हमारी आंखों को सुंदर रखेगा, ठीक है। यहां से स्टार्ट कर रहे हैं स्किन और आईज। फिर आता है विटामिन सी। तो ये जो विटामिन सी है ये हमें डिसीजेस के अगेंस्ट फाइट करता है। अगर किसी तरीके की डिसीज हो गई है और अगर विटामिन सी है तो वो आपको उस डिसीज से बचाएगा, क्लियर है। विटामिन डी क्या करता है, करता है तो हमारी बॉडी की जो कैल्शियम होता है, हमारी बॉडी में कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि हमारी बॉडी में है बोन्स और टीथ, ठीक है, और ये बोन्स और टीथ को क्या रिक्वायर्ड है, इनको रिक्वायर्ड है कि हमारे, अ, शरीर में विटामिन डी हो। और तो विटामिन डी कहाँ से मिलता है, आपसे क्या कहा जाता है कि अगर आपको अपनी बोन्स अच्छी रखनी है तो क्या पियो, मिल्क पियो, है ना, और सन में खेलो, धूप में खेलो, सन बाथ लो, तो ये सभी विटामिन डी के रिच सोर्सेस हैं। तो वही विटामिन डी आपकी बॉडी में कैल्शियम को मेंटेन करता है, आपकी बोन्स और आपके टीथ को स्ट्रॉन्ग रखता है। Foods that are rich in different vitamins are shown in figure, यहाँ पे आपको फिगर्स में दिखाए हुए हैं। लाइक यहाँ पे अब देखिए, मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा फूड किस, अ, अ, vitamin में रिच होता है, कौन सा फूड आपको कौन सा विटामिन देता है। तो यहाँ पे कुछ vitamin A rich food दिख रहे हैं आपको। अब आप सोचेंगे कि मैम ने तो मिल्क का नाम कहीं और लिया था, फिश का नाम कहीं और लिया था, यहाँ पे क्यों? तो भाई ये जो vitamin है एक फूड में एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर vitamin ए सबसे पहले तो आपको कैरेट से सबसे ज़्यादा मिलेगा, ठीक है, फिर स्पिनच से, एप्पल से, ठीक है। आपसे कहा जाता है ना कि एप्पल खाइए तो आपकी आंखें अच्छी रहेंगी, तो भाई एप्पल में भी vitamin ए होता है, ठीक है। तो ये कैरेट हो गया, स्पिनच हो गई, एप्पल हो गए, ठीक है। Then उसके बाद आपकी, अ, शिमला मिर्च जो है ये देती है, ब्रोकली जो है, ब्रोकली में भी बहुत ज़्यादा vitamin ए कंटेंट होता है, पपीता, पपाया, ठीक है, दूध, मिल्क अगर आप पीते हैं, फिश, मछली अगर आप खाते हैं, और इसके अलावा पम्पकिन, पम्पकिन की सब्जी अपन को खाना पसंद नहीं होती लेकिन ये भी होता है। और ये होता है आपका स्वीट वाटरमेलन, तो भाई ये एक्चुअल में है खरबूजा, जो कि आपको ये सारे vitamin A content, uh, rich food है, ये आपकी बॉडी को vitamin ए की क्वांटिटी देता है। क्लियर है? चलिए इसके अलावा है विटामिन बी। तो अब विटामिन बी जो है ना बेसिकली आपको एनिमल प्रोडक्ट से, डेयरी प्रोडक्ट से ज़्यादा मिलता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर रखा हुआ है मीट, ठीक है, और इसके अलावा मूंगफली दिख रही है आपको, ग्राउंड नट्स में आपको विटामिन बी मिल जाएगा, ठीक है। जितने भी सैरल्स होते हैं उसमें विटामिन बी, आ, होता है, काजू दिख रहे हैं आपको यहाँ पर, उसमें विटामिन बी है। एग और दूध में भी आपको ये विटामिन बी कंटेंट मिलेगा, ठीक है। मतलब जो आपके विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप है वो इन सबसे आपको मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हो अगर ये डायग्राम, तो इसमें भी आप देखिए कि आपको विटामिन बी जो है बहुत सारी चीज़ों से मिलता है, that is vitamin B complex, ठीक है। अब इसके बाद है विटामिन सी। तो मैंने आपसे कहा कि जितने भी आपके फ्रूट्स होते हैं बेसिकली फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, इसलिए कहा जाता है कि भाई फ्रूट खाइए, वेजिटेबल्स खाइए। आप सोचते हो कि, कि नहीं यार नहीं खाना, लेकिन खाना चाहिए क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा सोर्स होता है विटामिन सी का। तो विटामिन सी आपको मिलता है ऑरेंज से, मौसम्बी से, स्ट्रॉबेरी से, शिमला मिर्च से, papaya, spinach again and broccolis, ठीक है। इसके अलावा एवोकाडो है, ठीक है, जाम है, कीवीज हैं, अमरूद जिसको आप कहते हो, तो टमाटो, ये सभी रिच हैं विटामिन सी के। तो भाई इस विटामिन सी को याद करने का तरीका आप याद रख सकते हो, जो कि थोड़ा सा खट्टा हो, सौर हो टेस्ट में फ्रूट, ठीक है, वो सभी विटामिन सी रिच फूड्स होते हैं और फ्रूट्स में मैक्सिमम आपको विटामिन सी मिलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है विटामिन डी। तो विटामिन डी आपको कहाँ से मिलता है? तो भाई यहाँ पर कुछ सोर्सेज दिए हुए हैं विटामिन डी के। साथ ही साथ आप देख सकते हो कि जो सबसे ज़्यादा आपका विटामिन डी का सोर्स है वो है आपका सन और मिल्क, ठीक है। इसलिए अगर ये दोनों चीज़ें अगर आप अपनी डाइट में रखते हो, डाइट में इन द सेंस सन की जो एनर्जी है अगर आप वो लेते हो और दूध पीते हैं अगर आप टाइम टू टाइम, तो आपको विटामिन डी कमी नहीं लगेगी। इसके अलावा अगर आप एग खा सकते हैं, मीट खा सकते हैं, तो उसमें भी आपको विटामिन डी मिलेगा। पालक, स्पिनच में, ऑरेंज जूसेस में, और आपके कॉर्नफ्लेक्स में, मशरूम्स में, फिशेस में, ये सभी में आपको विटामिन डी कंटेंट मिलेगा। अब आप देख रहे होंगे कि फिश जो है ये बहुत सारी जगह आपको दिख रही है, क्योंकि विटामिन जो होते हैं वो फिश के अंदर काफ़ी मिलते हैं। इसी तरह से मशरूम से आपको विटामिन बी भी मिल रहा है, विटामिन डी भी मिल रहा है, मिल्क से भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल रही है, इवन ऑरेंज जूस जो है वो आपको विटामिन सी दे रहा है। तो इसका मतलब जो विटामिन है एक फूड में कई तरीके से हो सकते हैं। क्लियर है? चलिए, सो, uh, एक क्वेश्चन पिछली बार मैंने बताया था कि क्या सारे फूड्स में सारे तरीके का न्यूट्रिशन होता है, तो वो बात गलत है, एक से ज़्यादा हो सकता है लेकिन सभी तरीके का नहीं होता। ओके, सो अब बारी आती है हमारे विटामिन ई की, ठीक है। विटामिन ई जो कि आपके बालों के लिए, आपकी स्किन के लिए बेसिकली बहुत अच्छा होता है। तो भाई ये जो विटामिन ई जो है, ठीक है, वो एक, एक, ए, आ, तरीके की शाइन आपके बॉडी में देता है। तो ये विटामिन ई रिच फूड्स कौन से होते हैं? तो जनरली जिससे आपको ऑयल कंटेंट मिले ना, वो आपको विटामिन ई रिच फूड होगा। जैसे कि आप देख रहे होंगे सनफ्लावर सीड्स, सनफ्लावर सीड्स हैं, इसके अलावा आप ऑलिव ऑयल एंड ऑलिव्स को देखो तो उससे भी आपको vitamin ई मिलेगा। इवन आप अगर मूंगफली खाते हैं, नट्स खाते हैं जितने भी तरीके के, उन सभी नट्स में क्योंकि एक नेचुरल ऑयल रहता है तो यही ऑयल जो है वो vitamin ई रखता है अपने अंदर। तो ये vitamin ई के सोर्सेस यहाँ पे दिख रहे हैं, avocado, mango, spinach and broccoli. तो spinach and broccoli is very important for vitamin. आपने देखा होगा कि बहुत सारी जगह मैंने स्पिनच और ब्रोकली का यूज़ किया हुआ है, ठीक है। सो भाई जितने भी आपके नट्स हैं इनमें आपको मिलेगा, एग्स में भी मिलेगा, कॉर्न में मिलेगा, ठीक है। Fishes again is are very rich in vitamin E, ठीक है। तो फिशेस जो है वो अगेन आपको vitamin ई कंटेंट बहुत अच्छा देता है, कीवीज में है, राइट। तो मतलब कि vitamin ई हो, बी हो या फिर ए हो, सी हो, आप अगर हर तरीके का फूड खा रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं हर तरीके का जो vitamin है वो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो भाई ये तो हो गई हमारी vitamin की बातें। अब एक है vitamin k. तो vitamin k जो है ये आपको हरी सब्जियों में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कैबेज है, या फिर अगर आप देखते हैं बीन्स है, ठीक, ब्रोकली है, ओके। एंड इसके अलावा फिशेस, ऑमलेट्स हैं, आपके एग का येलो पोर्शन है, काजू है, ठीक है, <clears throat> ब्लैक डाइट्स जितनी भी होती हैं उन सभी में आपको vitamin k मिल जाएगा। सो, ये तो हो गई vitamins की बातें जो कि आपके टीथ, बोन्स को, आपके स्किन को, आपके बालों को हेल्दी रख रहा है, आपके गम्स को हेल्दी रख रहा है। अब बारी आती है Minerals की। अब आपने देखा होगा कि हमारी अर्थ पर बहुत सारे तरीके के Minerals मिलते हैं, ठीक है, कॉपर, कैल्शियम, है ना, आयोडीन, आयरन, ये सभी Minerals हमें मिलते हैं जो कि एक मेटल के फॉर्म में होते हैं। लेकिन ये ही जो Minerals है, ये ये जो कंटेंट है ये हमारी बॉडी के लिए भी रिक्वायर्ड है जो कि सॉल्युबल फॉर्म में होता है और ये सभी हमें फूड से ही मिलता है, ठीक है। So minerals are needed by our body in a small amount. ये Minerals हमारी बॉडी में स्मॉल अमाउंट में होना चाहिए। अब आपने देखा होगा कि कई बार जो डॉक्टर है वो टैबलेट्स देते हैं, तो कोई कॉपर रिच होती है, ठीक है, किसी में आयोडीन होता है, किसी में कैल्शियम ज़्यादा होता है, फॉस्फोरस होता है, पोटेशियम रिच टैबलेट्स होती हैं। तो आप सोचते होंगे कि यार ये सब तो हमने आ, हमारे Minerals जो कि हमें अर्थ से मिलते हैं वो सभी में पढ़ा है, लेकिन नहीं, ये सभी हमारी बॉडी में भी बहुत ज़रूरी है जो कि आपको फूड से मिलता है। So each one is essential for proper growth of our body and to maintain the good health. अब vitamins हो चाहे Minerals हो, सभी सब मिलकर के आपकी बॉडी को हेल्दी बनाते हैं, ठीक है। So each one is essential for proper growth of body and maintaining the good health. Minerals are found in foods like, अब ये Minerals मिलते कहाँ पर हैं, जितने भी सेरल्स हैं आपके, ठीक है, जैसे वीट, ज्वार, मक्का, बाजरा, ठीक है, ये सारी चीजें जो हैं, जितने भी सेरल्स हैं वो सभी आपको ये Minerals देते हैं। ब्रेड में आपको मिलेगा, मीट में, अगेन देखिए फिश जो कि vitamins का तो सोर्स है ही, Minerals भी आपको इससे मिल रहे हैं। मिल्क को देखिए, मिल्क कई जगह यूज हो रहा है। Dairy, nuts, fruits, specially dry fruits, जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं उन सभी में आपको Minerals मिलेंगे, एंड वेजिटेबल्स। अब Examples of necessary Minerals, अब ये Minerals होते कौन कौन से हैं?
तो जो Minerals हमारी बॉडी में रिक्वायर्ड हैं वो हैं कैल्शियम, जो कि आपकी बोन्स और टीथ के लिए है, क्रोमियम, कॉपर, आयोडीन अगेन आपकी बोन्स के लिए, आयरन आपकी बॉडी के लिए, ठीक है, magnesium, manganese, phosphorus, potassium, sulphur, sodium, zinc, इन सब के नाम तो आपने सुने ही होंगे अगर केमिस्ट्री जैसा पोर्शन कभी अपन ने पढ़ा है तो, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें हैं हमारे Minerals जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब इनका एक्सेस नहीं होता हमारी बॉडी में, ये हमारी बॉडी में स्मॉल अमाउंट में होते हैं लेकिन हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं और ग्रो करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो Minerals कौन से होते हैं, तो इनके नाम बिल्कुल ध्यान रखना है, और साथ ही साथ कहाँ से मिलता है, तो सैरल से, ब्रेड से, मीट, फिश, ये सभी जो चीज़ें हैं ये आपको Minerals देती हैं, ओके। तो अभी तक हमने किस किस के बारे में डिस्कस कर लिया, हमने vitamins के बारे में और Minerals के बारे में। So however in a given raw material one particular nutrition may be present in much larger quantity than in others. अब जैसे हम यहाँ पे ये लाइन लिखी हुई है क्या कि किसी भी एक रॉ मटेरियल में किसी एक तरीके का न्यूट्रिशन ज़्यादा होगा, ठीक है, और बाकी के तरीके के जो न्यूट्रिशन है वो कम हो सकते हैं, लेकिन होते हैं, ठीक है। जैसे किसी में vitamin ज़्यादा होंगे, किसी में आपको carbohydrate कंटेंट ज़्यादा मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल है राइस का। राइस में क्या होता है, स्टार्च कंटेंट सबसे ज़्यादा होता है। तो for example rice is more carbohydrate than other nutrition. बाकी न्यूट्रिशन की जगह carbohydrate ज़्यादा होता है, लेकिन दूसरे न्यूट्रिशन भी थोड़े बहुत होते हैं। So thus we say that rice is a carbohydrate rich source of food. तो भाई स्पेशली जैसे कि आपको यहाँ पे अलग-अलग फूड आइटम दिए हुए थे, अपन ने vitamin ए के लिए अलग लिया था, विटामिन बी के लिए, सी के लिए अलग-अलग फूड आइटम लिखे हुए थे। तो क्या उनमें कोई दूसरा तरीके का न्यूट्रिशन जैसे carbohydrate या दूसरे Minerals या vitamins नहीं होते? होते हैं, क्योंकि हमने देखा कि फिश का एग्जाम्पल हमने बहुत सारी जगह देखा, vitamin ई में भी इंपॉर्टेंट थी, Minerals में भी इंपॉर्टेंट थी। तो बेसिकली क्या होता है कि हर फूड में कोई एक न्यूट्रिशन ज़्यादा होता है, बाकी जो कुछ होते हैं वो थोड़े बहुत होते हैं। इसलिए अपन उस पर्टिकुलर फूड को उस एक स्पेसिफिक चीज़ के लिए रिच मानते हैं। जैसे अगर आपको बोन्स या उसके लिए हेल्दी रखना है अपने बोन्स को, तो आपको कहा जाता है आप दूध पीजिए, कैल्शियम उसमें आपको ज़्यादा मिलेगा। लेकिन दूध का यूज़ बाकी जगह भी हो रहा है, vitamins में, Minerals में, क्लियर है ना। तो जैसे एक रिच आपका जो राइस है उसमें भी carbohydrate के साथ दूसरे न्यूट्रिशन होते हैं थोड़े बहुत, लेकिन क्योंकि carbohydrate ज़्यादा होता है इसलिए अपन उसको क्या कहते हैं, carbohydrate rich source of food, ठीक है। अब भाई अपन ने <clears throat> vitamins की, Minerals की तो बात कर ली है ना, vitamins कहाँ से मिलता है, Minerals क्या होते हैं, vitamins कौन-कौन से होते हैं। अब बारी आती है अपनी Dietary Fibres की। So besides the nutrition our body needs dietary fibres and water.
है ना। हमारी बॉडी को क्या चाहिए? फाइबर चाहिए और वाटर चाहिए। So dietary fibres are also known as the roughage, ठीक है। Roughage is mainly provided by plant products in our foods, ठीक है। अब ये जो Dietary Fibres होते हैं, फाइबर आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये Dietary Fibres हमें मिलते कहाँ कहाँ से हैं? तो ये जितने भी प्लांट के आपके प्रोडक्ट्स होते हैं लाइक फ्रूट्स, वेजिटेबल, सीड्स, इन सभी से हमें क्या मिलता है? इन सभी से आपको ये रफेज या फिर Dietary Fibres मिलते हैं। Okay, whole grains and pulses, potato, fresh fruit and vegetables are the main source of roughage, ठीक है। तो ये जो डाइटरी फाइबर है आपको बेसिकली कहाँ से मिलता है? पल्सेस से, पोटैटो से, फ्रेश फ्रूट से। भाई ये बिल्कुल याद रखिएगा, है ना, ये सारी चीज़ें जो वेजिटेबल्स हैं ये सभी आपको फाइबर देते हैं, which is again is very required in our body. Roughage does not provide any nutrition to our body, but it is an is an essential component of our food and adds to its bulk. ठीक है, लेकिन हमारे food का एक एसेंशियल पार्ट है। This helps our body to get rid of undigested food. ठीक, अब बेसिकली मैंने आपसे कहा कि हमारी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड है, ठीक है, लेकिन जैसे न्यूट्रिशन रिक्वायर्ड है आपकी बॉडी को मेंटेन करने के लिए, ग्रो करने के लिए, डिसीज से फाइट करने के लिए, गम्स या बोन्स को फिट करने के लिए, लेकिन जो आपके Dietary Fibres है वो ये सारा काम नहीं करते। लेकिन क्या करते हैं फिर ये फाइबर्स? तो ये इसलिए इंक्लूड करना ज़रूरी है हमारी बॉडी में ताकि हमारा जो, अ, बॉडी है उसमें फूड अच्छी तरीके से डाइजेस्ट हो सके। यहाँ लिखा हुआ है this helps our body to get rid of undigested food. जितने भी अनडाइजेस्टेड फूड है उससे अगर आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करना है तो उसके लिए फाइबर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब पानी क्या काम करता है? तो इसी के साथ ये जो पानी है इस अनडाइजेस्टेड फूड को फिर बाहर निकालने का काम करेगा। So water helps our body to absorb nutrition from the body food. हमारे जितना भी फूड में न्यूट्रिशन है वो आपकी बॉडी तक पहुंचे तो सॉल्युबल फॉर्म में पहुंचे, तो वो किसकी मदद से हो पाता है? वो हो पाता है हमारे पानी की मदद से, वाटर की मदद से। It helps, it also helps in throwing out some waste from the body as urine and sweat. ठीक है, यूरिन और स्वेट से भी ये बाहर आपकी बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट को निकाल देता है। Normally we get most of the water that our body needs from the liquid we drink, such as water, milk and tea. In addition, we add water to most cooked food. ठीक है, so let's see if there is any other sources which provides water to our body. तो वेल, आप पानी आपकी बॉडी तक कैसे पहुंचता है? या तो आप टी पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, या आप मिल्क पीते हैं, तो इससे तो आपकी बॉडी में जाता ही जाता है। साथ ही साथ आप जब खाना बनाते हो तो उसमें भी आप पानी डालते हो। तो बाकी ये पूछ रहे थे आपसे कि हाउ ये दूसरे सोर्सेस कौन से हैं? तो भैया आप फ्रूट्स खाते हो, आप वेजिटेबल्स खाते हो, इन सभी में नेचुरल पानी होता है, ठीक है। तो आपके जो बॉडी है उसमें फ्रूट से, ठीक है, और आपके जितने भी वेजिटेबल्स हैं, ठीक है, इनसे आपकी बॉडी के अंदर ये जो वाटर कंटेंट है ये पहुंच जाता है। ठीक है, अब वाटर आप डायरेक्टली पानी को पियोगे उससे तो पहुंचेगा ही पहुंचेगा, मिल्क से तो पहुंचे ही पहुंचेगा, जूसेस से भी पहुंचेगा, लेकिन जब आप फ्रूट खाते हो या फिर जितने भी वेजिटेबल्स खाते हो तो उसके अंदर नेचुरल वाटर कंटेंट होता है जो कि आपकी बॉडी में पानी को पहुंचाता है। तो वेल, आज के इस चैप्टर से हमने क्या सीखा कि आपको वाटर कहाँ से मिलेगा, आपको फाइबर्स कैसे मिलेंगे, vitamin A, vitamin C, ये सब कहाँ से मिलेगा, साथ ही साथ पोटेशियम जो पीपी लिखा हुआ था दैट मीन्स पोटेशियम कंटेंट था, तो वो आपको कहाँ से मिल जाएगा। तो ये सारे डायग्राम्स हमने दिखाए हुए हैं, आपको एक एक के बारे में मैंने बताया है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि why vitamins, minerals and dietary fibres are required in our body, कौन से टाइप के होते हैं। चलिए, तो ये सब कुछ हम देख चुके हैं। अब हमारी जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम बताएंगे कि balance diet क्या है, ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे हमारे नेक्स्ट video में। अगर आपने इसके पहले के कुछ टॉपिक्स आपसे मिस हो गए तो आप देख सकते हैं Magnet Brains पर जाकर के आपको magnet brain dot com type करना है और फिर सिलेक्ट करना है अपनी क्लास। जैसे ही सिक्स को सिलेक्ट करेंगे सारे सब्जेक्ट ओपन हो जाएंगे, जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है उस पर वॉच नाउ करें। वॉच नाउ करते साथ ही एक लिस्ट ओपन हो जाएगी टॉपिक्स की, उस टॉपिक में जो भी पढ़ना है उस पर क्लिक कर दें। क्लिक करते साथ ही video ओपन हो जाएगा। Video को पूरा जरूर देखिए तभी आपको टॉपिक क्लियर होगा। जब आप पूरा video देख लें, आपको टॉपिक क्लियर हो जाए, समझ आ जाए, पसंद आए तो लाइक करिए, कमेंट करके हमें बताइए और इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ भी जो आपसे छोटे या बड़ी क्लास में है। दैट मीन्स हमारे पास है 100% free classes from kindergarten to class twelfth, मतलब कि किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक 100% फ्री एजुकेशन दी जा रही है, सिर्फ दो चैप्टर के लिए नहीं, पूरे सब्जेक्ट के सारे चैप्टर्स के लिए। साथ ही साथ एग्जाम की प्रिपरेशन भी करवाई जाती है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो भाई सब्सक्राइब करिए चैनल को ताकि ये सारी अपडेट्स आप तक पहुंचे। हम मिलते हैं अब हमारे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.